बच्चों सूप्रभाद आशा करती हूँ कि आप लोग सुरक्षित होएंगे और सस्त होएंगे बेटा दो बैलों की कथा का आज सेकिंड पार्ट हम पढ़ने जा रहे हैं फर्स्ट पार्ट में हमने पढ़ा था कि हीरा मोती जूरी के बैल थे दोनों बहुत समझदार थे अपने मालिक से बहुत प्रेम करते थे लेकिन एक बार जूरी ने उनको अपने साले गया के घर भेज़ दिया तो उन दोनों बैलों को बहुत बुरा लगा और वो रात को रस् अब हए लड़की रहती थी जिसकी सोतेलीमा थी तो वह उसको मारती थी भाखी लड़की इन बैलों को एक एक रोटी दे जाती की तो वो जो उस रोटी में जो प्यार था उस रोटी में जो अपना पन था उस भावना से हीरा और मोती जो फ़ूठी से लेकर तब आगे चलते हैं ठीक हैं उस एक रोटी से इनकी भूब्सक्राइब पर दोनों को इर्दय को मानों भोजन मिल गया यहां भी किसी सज्जन का वास है लड़की भैरों की थी उसकी मा मर चुकी थी सौतेली मा मारती रहती थी इसलिए इन बैलों से उसे एक प्रिकार की आत्मेता हो गई थी ठीक है उसको बैलों को लगता था कि यहां भी किसी दंडे खाते अड़ते शाम को ठाण पर बांदी जाते ने राद को वही बालिका उन्हें दो रोटीयां खेला जाते प्रेम के इस प्रिसाद की वरकत यह थी कि दोधों कान सूखा-फुझा खा कर भी दोनों दुरुबलण ना होते ही दुरुबल मानिकम दोल मगनेकं मागर दोनों की आखों में रोम-रोम में विद्रोह भरा था लेकिन उनके अंदर बहुत जादे बदले की भावना विद्रोह की भावना भरी ऊई थी एक दिन मोती ने मुखभाष्णा में कहा अब तो नहीं सहा जाता ही रा यह बच्ची जो थी जो इस घर का मालिक है ये बिचारी अनात्ना हो जाएगी तो मालकिन को ना फेक दू भई तो उस लड़की को मारती है लेकिन और अजात पर सिंग चलाना मना है ये भूले जाते हो अब देखिए प्रेम जंद जी ने नारी जाती का सम्मान करा है और उन्होंने कहा है कि नारी होती है पूझने होती है सम्मान करना चाहिए उस पर सिंग नहीं चलाना चाहिए उस पर हात नहीं उछाना चाहिए त्व किसी तरह निकलने ही नहीं देते बताओ तोड़ा कर भाग चले हाँ ये मैं सुईकार करता लेकिन इतनी मोटी रसी तूटेगी कैसे ये किसने कहा ही जाने इसका उपाई है पहले रसी को थोड़ा सा चबा लो फिर एक जटके में जाती है जाती है मतलब फिर तो तूटी जाएगी रात को जब बालिका रोटी अखिला कर चली गई तो दोनों रसी चबाने लगे पर मोटी रसी मुह में ना आती थी विचारे बार-बार जोड ल उसने उनके माते सलाय और बोली खोले देती हूं चुपके से भाग जाओ नहीं तो यहां लोग मार डालेंगे आज घर में सला हो रही थी किनकी नाकों में नाट डाल दी जाए नात माने नाक में नकेल नाक में रसी डाल देते हैं जानवरों के उसने गराब खोल दिया पर इस अनात पर आफ अताएगी सब इसी पर संदे करेंगे सैसा बार का चलाई दोनों फूफा वाले बैल भागे जा रहे हैं ओ दादा दोनों बैल भागे जा रहे हैं जल्दी दोड़ो गया हरबढा कर भीता से इकला और बैलों को पकड़ने चला वे दोनों भागे गया ने मोती को भागने का मौका मिल गया सीधे दोड़ते चले गए यहां तक कि मार्क का भी ग्यान नी रहा मार्क माने रास्ते का उनको ग्यानी नी रहा कि वो कौन सी सड़क पर भागे जा रहे हैं बस अपनी जान बचाने के चक्कर में बस भागे जा रहे थे जिस परिचित मार् पशुने लगे कि क्या करना चाहिए हीरा व Knights मजा मालूम होता है रहा भूल गया है रामा ने रास्ता तुम भी बेतऔह शाह भागे वहीं उसे मार गिराना था डेता हशाम बिन सोचे समझे अंदाध ना? उसे मार गिराते तो दुनिया क्या कहती? वो अपने धरम को छोड़ दे, रेकिन हम अपना धरम क्यों छोड़ें? दोनों भुँख से व्याकणु को रहे थे, खेत में मटर खड़ी थी, चरने लगे, पास में जब वह वहां पे दौरते जब रुखे तो पास में मटर का तो वहां मटर की खेत में वो चरने लगे रह रहकर आठ लेते थे कि कोई आता तो नहीं है थोड़ी थोड़ी दिर में देख लेते थे कि कोई आतो नहीं रहा या मटर खा रहे थे जब पेट भगया तो दोनों ने अजादी कानपव किया तो मस्त होकर उचलने कूदने लगे दोनों ने डकार ली फिर सिंग मिलाए और एक दूसरे को ठेकने लगे ठेकने लगे मतलब धक्का देने लगे मोती ने हीरा को कई कदम पीछे अटा दिया यहां तक कि वो खाई में गिर गया तब उसे भी ग्रोध आ गया समझ कर उठा और मोती से बिढ़ गया मोती ने समझने से हीरा खाई में गिर गया तो हीरा को भी उठके उसके बार करने लगा तो मोती समझ गया कि हीरा को गुष्षा वह शांत हो ख़दा ओग गया थें फिर उतने मिन उने क्या देखा, जब वो यह सब कर रहे थे, टकना समझ में ना पूरा हाती था, उसễ भिढ़ना से हात होना है, लेकिन न भिढ़ने पर भी जान बच्ती निदर नहें आती, इन्हीं की तरफ आ भी रहा है, कितनी भेंकर सूरत है मोती ने मुख भाष्टा में कहा बुरे फसे जान बचेगी कोई पाय सोचो हीरा ने चिंतिस्वर में कहा अपने घमंड में फूला हुआ है आर्जुबिंती ना सुनेगा आर्जुबिंती मतलब हमारी कोई प्राथना ये नहीं सुनेगा समय सको अपनी ताकत का भाग घमंड है और हमको मारने के इमूड में आ रहा है भाग क्यों न चलनी भागना कायरता है तो फिर यहीं मरो बंदा तो 921 होता है मोती ने का तुम्हें रहना है तुम रहो मैं तो भाग रहा हूं 921 होना मतलब भाग जाना और जो दोड़ाए मोती ने कहा कि अगर तुमको दोड़ाए तो तो फिर कोई उपाय सोचो जल्द सी है तो फिर कोई उपाय सोचो जल्द उपाय ये है कि उस पर दोनों जने एक सा चोट करें, मैं आगे से रगेता हूँ, तुम पीछे से रगे दो, दोरी मार पड़ेगी तो भाखड़ा होगा, मेरी योज अप्टे तो तुम बगल से उसके पेट वे सिंग उजेड देना, जान जोखिम है अपर दूसरा उपाय नहीं है, अब उनको कहा कि अब जाते सोचने समझने का टाइम नहीं है, बस जल्दी से निरना लेलो कि कैसे इस से निवटना है, दोनों में तो जान हतेली पर लेकर लबके, जान हतेली पर लेकर ये भी एक मुहावरा है, जान हतेली मतला प्राणों को अपने हाथ पर लेकर, अपने प्राणों की बाजी लगा कर उसकी सान चाहता था कि एक एक करके दोनों को गिरा ले पर यह दोनों भी उस्ताद थे उस्ताद मांने होश्यार उसे वो अफसर ना देते थे एक बार सांड जला कर हीरा का अंत कर देने के लिए चला कि मोती ने बगल से आकर उसके पेट में सींग भोग दिये सांड क्रोज में आकर पीछे फिरा तो हीरा ने दूसरे पहरू से सींगे चुपा दिया आकर बिचारा जखमी होकर भागा और दोनों मित्र ने दूर तक उसका पीछा किया यहां तक की सान वेदम होकर गिर पड़ा तक दोनों ने उसे छोड़ दिया दोनों मित्र जीत के नशे में जूमते चले जाते थे क्योंकि उन्हों ने उसको भगा गिरा दिया था और वो जीत गए थे मोती ने सांकेटी भाष्षा में कहा मेरा जी चाहता था कि बच्या को मार रिडारू बच्या मतला बच्या को बच्चे को है न बच्च्य को बताता हुँ भी के जैसे हम लोग बोलते हैं ऐसी वो बोल रहा था ही रा ने तरसकार किया गिरे हुए बैरी पर सीखना चलाना चाहिए मोती बोला यह सब ढूंग है बैरी को ऐसा मारना चाहिए कि फिर ना उठे अब घर कैसे पहुंचोगे यह सोचो पहले कुछ खा ले तो सोचे अब वो इत कि दो आदमी राठियां लेकर दौर पड़े और दोनों मितनों को घेर लिया हीरा तो मेर पड़ था निकल गया पर मोती सीचे वे खेत में था उसके एक उर कीचर में धसने लगे ना भाग सका पकड़ दिया हीरा ने देखा संगी संकर्ट में तो लोट पड़ा फसेंगे त उनों ने दोनों को पकड़ दिया और कहां लेगा है कांजी होस में बंद कर दिया दोनों मित्रों को जीवन में पहली बार ऐसा सबक मिला था कि सारा दिन बीद गया और खाने को एक दिन का भी ना मिला समझ में ही नहीं आता था कि कैसा स्वामी है इससे तो गया फिर भी यहां तो किसी ने कुछ उनको खाने को दिया ही नहीं, यहां कई भैसें, बकरियां, कई घोडे, कई गदे, पर किसी के सामने चारा नहीं था, ठीक है, बहुत सारे जान बढ़ते वहाँ पर लेकिन किसी के सामने कोई चारा नहीं पड़ा था, सब जमीन पर मुरदों की तरह प तदोनों ने दिवार की नमक से कुछ तरफती हो ति तो की जिप दिवार धिल सेंने तुर बंद्रों की जीब сек真的 आग अब तो जा जाता मोती से बोला अब तो नहीं रहा जाता मोती मोती ने से लटकाय को जबाब दिया मुझे तो मालूम होता है कि प्राण निकल रहे हैं इतनी जल्द हिम्मत नाहार हो भाई यहां से भागने का कोई उपाय निकालना चाहिए आओ दिवार डू डाले आओ दिवार डू डाले मुझे तो अब कुछ नहीं होगा पस इसी बूती पर अकड़ते थे सारी अकड़ निकल गई अब हीरा ने उसको स्वाह दिलाया यह तुम तो अपने आपको भाद बड़े पहलबान और भाद ताकतबर समझते थे तुमारी एक ही दिन में सारी दिवार में गढ़ा दिये और जोर मारा तो मिट्टी का चिपड निकलाया चिपड मा ने उसका सिमेंट वगरा उसमें से पपड़ी सी निकलायी निकलाया फिर तो उसका साहस बढ़ा उसने दोर दोर कर दिवार पा चोटे की और हर चोट में थोड़ी थोड़ी मिट्टी ग मोती ने पड़े पड़े कहा आखिर मार खाई क्या मिला अपने बूते भर का जोर तो मार दिया ऐसा जोर मारना किस काम का कि और बंदन पड़ गए जोर तो मैं मारता ही रहूंगा चाहे कितने भी बंदन पड़ते जाए जान से हाथ हो ना पड़ेगा कुछ परवा नहीं यो नख जालते वह झएं अगर दिवर रसी से बांदे आंगए घैए जोर फ्रसी ने कोई ऊसी चौह हैं चेह दवा हाल रातो हम मढ़ जाएंगे हाँ यह बात तो है अच्छा तो फिर मैं भी ज्व लगाता हूं मोति ने वी दिवार में ने शिंग मारा थोड़ी सी मिट्टी किरी और फिर हिम्मत बढ़ी जब उन्होंने देखा कि अच्छा दिवाल गिरना शिरू हो गए तो उनकी हिम्मत और बढ़ गई फिर तो दिवार में सींग लगा कर इस तरह जोर जोर करने लगा मानो किसी प्रतिजंदी से लड़ आ हो मतला प्रतिजंदी माली जिस्टेस की प्रतियोगता हो रही हो बेजन माने थोर्व दिवार प्रक्रिया निकली और इसके बाद में भैसे भी खसक गई अभी तक जियों के त्यों खड़े थे कौन खड़े थे गदे फिर ने पूछा तुम दोनों क्यों नहीं भाग जाते एक गदे ने कहा जो फिर वहीं पगड़ दिये जाएं तो क्या हर्ज है अभी तो भागने का मुझे रहे थे कि भागें या ना भागें और मोती अपने मित्र की रसी दोड़ने में लगा हुआ था जब वह हार गया तो उसने हीरा से कहा तुम जाओ मुझे यहीं पड़ा रहने दो शायद कहीं भेट हो जाए बिचारा जो था मोती की रसी काटने के काट रहा था लेकि क्या मैं अब तुम्हें छोड़की चला जाओंगा मोती ने आखों में आशू लाकर कहा तुम मुझे इतना स्वार्थी समझते हो हीरा हम तुम इतने दिनों तक साथ रहे आज तुम विपत्ती में पड़ गए हो तो मैं तुम्हें छोड़कर अलग हो जाओं हीरा ने कहा ब तो मुझे मार पड़े तो क्या चिंता उसने का तुम में भी तो तुमारे मोट गले में तो मोटी रसी बांदी गई है अगर मुझे भी बांदिया गया तो क्या हो गया कोई बात नहीं है इतना तो हो ही गया कि नौदर्स प्राणियों की जान बच गई बेस अब तो आशिर बात देंगे तो उनकी दुआएं हमें लगेंगी तो हमारी जान भी बची जाएगी यह कहते हुए मोटी ने दोनों गदों को सींगों से मार मार कर बाड़े से बाहर निकाला और तब अपने बंदू के पास आकर सो गया उन्होंने क्या करा सींग से गदों को भी बाहर बग आगे थे तो काँजी हास में लोगों ने ऊनको बंद कर दिया था उनको वकाई दिन तक भूब का रहना पड़ा था फिर उन्होंने विद्रों में आके देवाल तोडि देवाल तोड़ के जितने भी जनबर माहां पर पड़े थे उन सबको भगाया और गधे नहीं जा रहे जो बची हमारी कहानी है इसको हम वीडियो के थार्ड पार्ट में पढ़ेंगे ठीक है आप लोग स्वस्र रहिए सुरक्षित रहिए घर में रहिए है ना धन्यवाद बच्चों